वक्रों की स्पर्श रेखा और अभिलंब पे हम लोग एग्जाम्पल नंबर फोर्टीन करने जा रहे हैं। ये कह रहा है कि x इक्वल टू टू पे वक्र y equal to x cube minus x की स्पर्श रेखा की प्रवणता ज्ञात कीजिए। तो सिंपल सा हमको फार्मूला पता है कि कोई वक्र y equal to f x है हमारे पास, अगर ये वक्र है y equal to f x और इसके किसी बिंदु x नाट पे अगर हमारा जो स्पर्श रेखा है उसकी प्रवणता निकालनी है। स्पर्श रेखा की प्रवणता की मतलब कि जो उस बिंदु पे स्पर्श रेखा धनात्मक x अक्ष के साथ जो कोण बनाता है उसका tan थीटा। तो बिंदु x equal to x naught पर वक्र y equal to f x पर पर स्पर्श रेखा की प्रवणता ये हमारा होता है d y by d x निकालते हैं और उसमें x equal to x naught put कर देते हैं, तो यही हमारा स्पर्श रेखा की प्रवणता हो जाती है। तो ये कॉन्सेप्ट यूज होगा, ये फार्मूला कि d y by d x निकालेंगे और उसमें x equal to x naught जिस बिंदु पे हमको निकालना है प्रवणता वो वैल्यू पुट कर देंगे। तो वक्र जो हमारा दिया है y equal to x cube minus x, y equal to x cube minus x, तो d y by d x निकालें तो ये हो गया three x square, x cube का डिफ्रेंशिएशन थ्री एक्स स्क्वायर और x का डिफ्रेंशिएशन वन, तो x इक्वल टू टू पर टू पर वक्र y equal to x cube minus x की स्पर्श रेखा की प्रवणता ये हो जाएगा हमारा d y by d x और उसमें x इक्वल टू हम लोग टू पुट कर देंगे तो d y by d x हमारा three x square minus one और इसमें x equal to two put कर देंगे तो थ्री इंटू टू का square minus one this equal to eleven. तो ये हमारा x इक्वल टू टू पे इस वक्र पे जो स्पर्श रेखा की प्रवणता है वो हमारा आ गया एलेवन। अब क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन हम लोग देखते हैं। वक्र y equal to under root four x minus three minus one पर उन बिंदुओं को ज्ञात कीजिए जिन पर स्पर्श रेखा की प्रवणता टू बाई थ्री है। अब यहाँ पे हमको स्पर्श रेखा की प्रवणता पहले से दी हुई है, वक्र जो हमारा दिया है y equal to under root of four x minus three minus one. वक्र पे उन बिंदुओं को ज्ञात कीजिए, यानी एक्स वाई निकालना है जिन पर स्पर्श रेखा की प्रवणता टू बाई थ्री है। तो सबसे पहले हम लोग स्पर्श रेखा की प्रवणता निकालने के लिए d y by d x निकालते हैं। तो इसका डिफ्रेंसिएशन करें, d y by d x equal to root x का डिफ्रेंसिएशन, रूट एक्स को हमको लोग क्या लिखते हैं, एक्स के पावर वन बाई टू। तो इसका डिफ्रेंसिएशन एक्स के पावर एन का एन इंटू एक्स के पावर एन माइनस वन, तो दिस इक्वल टू हो जाएगा वन बाई टू और एक्स के पावर वन बाई टू से वन घटाएंगे तो माइनस वन बाई टू, यानी ये हो जाएगा one by two root x, क्योंकि एक्स के power minus one by two को वन अपान एक्स के पावर वन बाई टू लिख सकते हैं और एक्स के power one by two root x लिखा जाता है। यानी एक्स रूट एक्स का जो डिफ्रेंसिएशन है वो one upon two root x. तो root four x minus three का डिफ्रेंसिएशन हो जाएगा one upon two into under root four x minus three, और चूंकि हमारा यहाँ एक्स नहीं है एफ एक्स है, तो फिर इसका डिफ्रेंसिएशन करना पड़ेगा d by d x of four x minus three और वन का डिफ्रेंसिएशन हो गया जीरो। तो d y by d x equal to one upon two root four x minus three, four x minus three का डिफ्रेंसिएशन हो गया फोर और दो से ये कैंसिल हो गया, ये two upon under root four x minus three. तो ये हमारा d y by d x की वैल्यू आ गई। अब दिया है कि ये प्रवणता है, यही तो हमारी प्रवणता है ना, वक्र जो है y equal to f x का, ये d y by d x ही क्या होता है, ये प्रवणता होता है। अब आपका दिया हुआ है कि प्रवणता ये किसके बराबर है, टू बाई थ्री के बराबर है। तो दिया है प्रवणता हमारा क्या है, दो बटा तीन के बराबर है। तो ये भी प्रवणता है और ये भी प्रवणता है, तो दोनों वैल्यू बराबर कर देते हैं हम लोग। तो two upon under root four x minus three equal to two by three. तो यहाँ से दो दो तो कैंसिल हो गया और दोनों तरफ स्क्वायर कर दें। चलिए one upon under root four x minus three equal to one by three और दोनों पक्षों का वर्ग कर देंगे तो one upon four x minus three equal to one upon nine. तो यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो nine equal to four x minus three, तो फोर एक्स इक्वल टू आपका आ गया twelve, x equal to three, x equal to three आ गया। अब इस x के करस्पॉन्डिंग y की वैल्यू हम लोग निकाल लेते हैं। तो y हमारा क्या है, under root of four x minus three minus one में x बराबर तीन रखने पर, इसमें x बराबर तीन रख देंगे तो y बराबर under root of four into x की जगह पे तीन माइनस थ्री माइनस वन, तो y इक्वल टू बारह में से तीन नौ और नौ का वर्गमूल तीन, three minus one equal to two. तो जो बिंदु हमारा हो गया x कामा y होता है तो थ्री कामा टू, यानी बिंदु जो हमको चाहिए वो थ्री कामा टू है, जिस पे स्पर्श रेखा की प्रवणता टू बाई थ्री है। तो सिंपल सी बात है, अगर वक्र y equal to F x दिया है और उस पर किसी बिंदु पे आपको स्पर्श रेखा की प्रवणता निकालना है तो सीधा डिफ्रेंसिएशन कर देते हैं dy by D x, और dy by D x में अगर x equal to x naught put कर देंगे तो उस बिंदु x equal to x naught पे उस वक्र पे स्पर्श रेखा की प्रवणता मिल जाती है। तो यहाँ पे प्रवणता हमारा dy by D x से निरूपित होता है और प्रवणता टू बाई थ्री के बराबर है। तो प्रवणता को टू बाई थ्री के बराबर करेंगे तो x की वैल्यू निकल जाएगी और x की वैल्यू वक्र में रखेंगे तो y की वैल्यू पता चल जाएगी। तो ये एग्जाम्पल हम लोग कुछ कर रहे हैं, एग्जाम्पल नंबर आपका फिफ्टीन हो गया। अब एग्जाम्पल नंबर सिक्सटीन है, प्रवणता दो वाली सभी रेखाओं का समीकरण ज्ञात कीजिए जो वक्र को स्पर्श करती हैं। यानी इस वक्र पर उन रेखाओं का समीकरण निकालना है जिनकी जो है प्रवणता टू है। तो इसमें सबसे पहले अगर हम लोग फार्मूला लिखें, वक्र वक्र y equal to F x के किसी बिंदु x कामा y पर पर स्पर्श रेखा की प्रवणता ये होती है हमारा dy by D x. अब क्वेश्चन पढ़ते हैं हम लोग। प्रवणता टू वाली सभी रेखाओं का समीकरण ज्ञात कीजिए जो वक्र y plus y plus two upon x minus three equal to zero को स्पर्श कर, करती है। तो यहाँ पे वक्र हमारा क्या दिया है, y plus two upon x minus three equal to zero. तो y हमारा जो वक्र होगा इसको पक्षांतर करेंगे तो minus two upon x minus three. तो ये वक्र हमको पता चल गया। अब प्रवणता हमारा क्या होता है, वक्र y equal to F x का d y by d x d x. तो प्रवणता हमारा क्या होता है equal to d y by d x, यानी इस फलन का डिफ्रेंशिएशन करना पड़ेगा।
तो दो फलन अगर आपके बटा में हो और उनका डिफ्रेंशिएशन करना हो, यानी डी वाई डी एक्स आपका यू वाई वी टाइप का हो, तो हम लोग क्या करते हैं, वी को ऐसे रख देते हैं, फिर differentiation of u minus u into differentiation of v upon v square. तो उस हिसाब से यहाँ पे हमारा हो जाएगा x माइनस थ्री को ऐसे रखेंगे into differentiation of minus two और माइनस यू जो हमारा क्या है ये minus two into differentiation of x minus three upon x minus three का होल स्क्वायर। तो d y by d x आपका हो गया x minus three into constant का डिफ्रेंसिएशन हो गया जीरो और ये माइनस माइनस प्लस हो गया टू इंटू और x माइनस थ्री का डिफ्रेंसिएशन वन, तो ये अपान x माइनस थ्री का होल स्क्वायर। यहाँ से हमारा आ गया d y by d x जो आ गया two upon x minus three का होल स्क्वायर। यानी जो आपका जो स्पर्श रेखा की प्रवणता है ये किसके किसके बराबर आ गई, two upon x minus three का होल स्क्वायर। और ये प्रवणता हमारा दिया है दो वाली चाहिए, तो दिया है प्रवणता दो है, दिया है प्रवणता बराबर दो, तो ये दोनों बराबर होने चाहिए। तो two upon x minus three का whole square equal to two, तो दो दो कैंसिल हो गया, तो यहाँ से आ गया एक्स माइनस थ्री का whole square equal to one, x minus three का whole square equal to one, और दोनों तरफ अंडर रूट अगर हम लोग लेंगे तो x minus three equal to आपका आ जाएगा प्लस माइनस वन। तो x minus three equal to अगर आप प्लस वन करेंगे तो x इक्वल टू आ गया फोर, और x minus three equal to minus one करेंगे तो x इक्वल टू आपके आ गया टू। तो x की दो वैल्यू आ गई टू और four, x equal to two और x इक्वल टू फोर। अब x इक्वल टू टू और x इक्वल टू फोर, अब हमको प्रवणता जो है पता चल गया, अब रेखाओं का समीकरण निकालना है। तो इसमें एक स्टेप और है इसमें हम लोगों का कि, कि अगर आपका वक्र, फार्मूला पहले लिख देते हैं, वक्र वक्र आपका कोई y equal to f x है और इसके किसी बिंदु x equal to x naught है, तो इस पे जो स्पर्श रेखा है उसका समीकरण लिखना होता है। ये स्पर्श रेखा का समीकरण और इसका स्लोप जो है d y by d x होता है। तो d y by d x हमारा क्या हो गया, ये स्पर्श रेखा की प्रवणता होती है।
की प्रवणता, और ये इस पे मान लेते हैं x कामा वाई या x naught comma y naught अगर हम लोग मान लें, तो इस लाइन का समीकरण लिखना है, इसका स्लोप हमको पता है m और बिंदु x naught comma y naught से पास हो रहा है, तो इसका समीकरण y minus y one equal to m into x minus x one. तो ये हमारा समीकरण हो जाता है स्पर्श रेखा का समीकरण। और m हमारा क्या होता है, d y by d x. जिस बिंदु पे आप निकालना चाहते हैं स्पर्श रेखा का समीकरण उस बिंदु का स्लोप होगा। तो ये हमारा क्या है, स्पर्श रेखा का समीकरण, रेखा का समीकरण जहां m इक्वल टू हमारा क्या है, d y by d x. तो अब बिंदु हमको पता चल गया और स्लोप भी हमको पता है। स्लोप है हमारा कितना यहाँ पे, प्रवणता दो है, तो d y by d x हमारा क्या है, दो, स्लोप दो है। और बिंदु क्या है, x इक्वल टू टू और x equal to four, x equal to two and x equal to four. और वक्र हमारा है y equal to minus two upon x minus three. तो अब x की वैल्यू पता है तो इसके सापेक्ष y की वैल्यू निकालें, तो इसमें हम लोग लिख देते हैं समीकरण एक में x बराबर दो रखने पर, x बराबर दो रखेंगे तो उसके सापेक्ष हमको y की वैल्यू मिल जाएगी। तो y equal to minus two upon x की वैल्यू टू, टू माइनस थ्री, यहाँ से y की वैल्यू आ गई minus two upon minus one, यानी y की वैल्यू टू। तो एक बिंदु हम तो क्या आ गया हमारे पास, टू कामा टू, इस पे चाहिए। अगला x इक्वल टू फोर, समीकरण एक में x इक्वल टू फोर रखने पर, समीकरण एक में x इक्वल टू फोर रखने पर तो y equal to minus two upon four minus three, तो y इक्वल टू आ गया आपका x इक्वल टू आपका है टू फोर, तो minus y equal to minus two upon four minus three, तो ये हो गया माइनस टू। तो दू, दूसरा बिंदु हमारा क्या हो गया, x इक्वल टू फोर है और y equal to minus two. तो यानी हमको वक्र के किस किन किन बिंदुओं पे स्पर्श रेखा की समीकरण चाहिए, टू कामा टू पे चाहिए और फोर कामा माइनस टू पे चाहिए। और प्रवणता हमारा जो है दोनों का दो है, तो बिंदु टू कामा टू पर प्रवणता दो वाली प्रवणता दो वाली स्पर्श रेखा का समीकरण, यही फार्मूला लगेगा, y minus y one equal to m x minus x one. तो y minus y naught, y naught की वैल्यू क्या है टू, m स्लोप होता है हमारा टू है, x minus x one, x one की वैल्यू भी क्या है टू है। तो ये आ गया y equal to two x और ये माइनस फोर प्लस टू ये माइनस टू हो जाएगा। तो y equal to two x minus two, या इसको ऐसे लिख दें कि y minus two x plus two equal to zero. ये हमारा पहला समीकरण हो गया, पहला समीकरण। अब दूसरा भी इसी फार्मूले से हम फोर कामा माइनस टू पे, तो y minus y one x one y one y one की वैल्यू माइनस टू है, m m की वैल्यू टू है और x minus x one minus four. तो ये हमारा हो जाएगा y प्लस टू और ये हमारा हो जाएगा minus two x plus eight equal to zero या y minus two x plus ten equal to zero. तो ये दो हमारा स्पर्श रेखा का समीकरण आ गया ये। तो सिंपल सा क्वेश्चन था हमारा, ये पूछा था आपका कि प्रवणता टू वाली सभी रेखाओं का समीकरण ज्ञात कीजिए जो वक्र y plus two upon x minus three को स्पर्श करती है। तो हमको वो बिंदु निकालना पड़ेगा कि जहाँ पे कौन से बिंदु पे इस वक्र पे स्पर्श रेखा की प्रवणता दो है। तो y equal y plus two upon x minus three equal to zero है, तो y equal to minus two upon x minus three. स्पर्श रेखा की प्रवणता d y by d x होती है, तो डिफ्रेंसिएशन हमने इसका किया, d y by d x equal to आ गया two upon x minus three का होल स्क्वायर। अब ये प्रवणता होता है, प्रवणता हम लोग इसको दो के बराबर करेंगे तो यहाँ से x की दो वैल्यू आ गई टू और फोर। तो x की वैल्यू टू हम लोग इस वक्र में पुट करेंगे तो y पता चल जाएगा इसके सापेक्ष, और x की वैल्यू फोर पुट करेंगे तो y की वैल्यू पता चल जाएगी। तो हमको दो वैल्यू पता चल गया कि इन दो बिंदुओं पे स्पर्श रेखा की प्रवणता दो है। कौन से बिंदु है हमारे ये टू कामा टू और फोर कामा माइनस टू। और वक्र पे जो है अगर प्रवणता पता हो और एक्स नाट वाई नाट पे जो स्पर्श रेखा का समीकरण होता है y minus y naught equal to m, और m हमारा क्या होता है d y by d x x minus x naught. तो टू कामा टू पर स्पर्श रेखा का समीकरण, स्लोप हमारा टू है प्रवणता, तो y minus y one equal to two x minus two, और इसी तरीके से अगला भी निकाल लिया हम लोगों ने। तो ये आपका हो गया क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। अब क्वेश्चन नंबर सेवनटीन कह रहा है कि वक्र x square upon four plus y square upon पच्चीस पर उन बिंदुओं को ज्ञात कीजिए जिन पर स्पर्श रेखाएं एक्स अक्ष के समांतर हैं। अच्छा, स्पर्श रेखाएं एक्स अक्ष के समांतर हैं, इसका मतलब क्या हुआ कि कोई वक्र है आपका तो स्पर्श रेखा के समान, सॉरी एक्स अक्ष के समांतर जो स्पर्श रेखा होगी इसका स्लोप कितना होगा, ये एक्स अक्ष के धनात्मक के साथ कितना कोण बना रहा है, थीटा बराबर जीरो डिग्री होगा। तो प्रवणता जो हमारा होता है टेन थीटा होता है, टेन जीरो डिग्री हो जाएगा और टेन जीरो की वैल्यू जीरो। यानी अगर एक्स अक्ष के समांतर है तो उसकी प्रवणता क्या होनी चाहिए, जीरो होनी चाहिए। यानी एक्स अक्ष के अगर एक्स अक्ष के समांतर आपका रहेगा स्पर्श रेखा तो उसकी प्रवणता कितनी होगी, जीरो, क्योंकि ये एक्स अक्ष के समांतर रहेगा तो एक्स अक्ष के साथ जीरो डिग्री कोण बनाएगा और टेन जीरो की वैल्यू जीरो होती है और टेन थीटा ही हमारा प्रवणता होता है। तो एक्स अक्ष के समांतर स्पर्श रेखा की प्रवणता की प्रवणता कितनी होती है, जीरो। अब वाई अक्ष के समांतर भी हम लोग देख लेते हैं स्पर्श रेखा की प्रवणता क्या होगी। अगर हमारा कोई वक्र है वाई अक्ष के समांतर है स्पर्श रेखा, तो ये हमारा एक्स अक्ष के साथ कितना कोण बना रहा है, 90 डिग्री। तो प्रवणता हमारा क्या हो जाएगा, टेन थीटा, तो टेन 90 और टेन 90 की वैल्यू होती है हमारा इन्फानाइट। तो यानी वाई अक्ष के समांतर वाई अक्ष के समांतर स्पर्श रेखा अगर आपकी होगी तो उसकी प्रवणता होगी इन्फानाइट। तो वाई अक्ष के समांतर स्पर्श रेखा की प्रवणता इक्वल टू इन्फानाइट। तो ये दो पॉइंट हमको याद रखना है कि एक्स अक्ष के समांतर अगर स्पर्श रेखा बोला जा रहा है तो उसकी प्रवणता क्या होगी, जीरो, और वाई अक्ष के समांतर अगर स्पर्श रेखा बोला जा रहा है तो उसकी प्रवणता इन्फानाइट होगी। तो ये हम लोग ए, समझ भी लिए और याद भी रखेंगे। तो वक्र हमारा है x square upon four plus y square upon twenty five equal to one. अब हमको क्या निकालना है, स्पर्श रेखा की प्रवणता होती है d y by d x, तो हमको d y by d x निकालना है। तो <clears throat> चलिए y square upon twenty five equal to one minus x square upon four, y square equal to twenty five into one minus x square by four, इस टाइप का हमने लिख लिया। अब इसको हम लोग x के सापेक्ष डिफ्रेंशिएट करते हैं। दोनों पक्षों का दोनों पक्षों का x के सापेक्ष डिफ्रेंशिएशन या अवकलन करने पर, तो y स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा टू वाई और फिर d y by d x equal to twenty five तो हमारा कांस्टेंट है बाहर रहेगा, वन का डिफ्रेंशिएशन जीरो और one by four into x square का डिफ्रेंशिएशन टू एक्स, तो two y d y by d x equal to twenty five into ये हमारा हो गया माइनस एक्स बाई टू।
अब y into d y by d x equal to ये ट्वेंटी फाइव बाई फोर हो जाएगा, ये minus twenty five by four, क्योंकि ये दो इधर आएगा आपका तो बटा चार हो जाएगा और इंटू एक्स। तो d y by d x आपका यहाँ से आ गया, d y by d x, y इधर जाएगा तो minus twenty five by four x upon y. तो ये स्पर्श रेखा की प्रवणता किसी बिंदु x कामा वाई पे ये है minus twenty five by four x by y. अब उन बिंदुओं को ज्ञात करना है कि पहला x अक्ष के समांतर है स्पर्श रेखा की प्रवणता, x अक्ष के समांतर उन बिंदु पे ज्ञात, उन बिंदुओं को ज्ञात करना है जहां प्रवणता जो है x अक्ष के समांतर है। तो यहाँ से जो प्रवणता हमारा आया d y by d x equal to minus twenty five by four x upon y, ये हमारा क्या है स्पर्श रेखा की प्रवणता। और हम जानते हैं कि x अक्ष के समांतर जो स्पर्श रेखा की प्रवणता होती है वो जीरो के बराबर होती है। x अक्ष के समांतर, x अक्ष के समांतर स्पर्श रेखा की प्रवणता ये होती है जीरो। तो ये किसके बराबर हो जाएगा जीरो के। तो d y by d x ये प्रवणता इक्वल टू जीरो, यानी minus twenty five by four x upon y equal to zero. तो माइनस ट्वेंटी फाइव एक्स बराबर फोर वाई इंटू जीरो, यहाँ से minus twenty five x equal to हो गया जीरो, एक्स इक्वल टू यहाँ से आ गया जीरो। अब x की वैल्यू जीरो पता चल गया, अब y हमारा क्या पता चलेगा, वक्र में हम लोग रख देंगे तो x square upon four plus y square upon पच्चीस इक्वल टू वन में x बराबर जीरो रखने पर, तो x की वैल्यू रख देंगे तो y की वैल्यू हमको पता चल जाएगी। तो x बराबर जीरो रखें तो जीरो बटा चार प्लस वाई स्क्वायर बटा पच्चीस बराबर वन। यहाँ से आ गया हमारा वाई स्क्वायर इक्वल टू पच्चीस, तो यहाँ से y आ जाएगा हमारा प्लस माइनस फाइव, क्योंकि y की वैल्यू प्लस फाइव होगी तब भी वाई स्क्वायर पच्चीस हो गया, y की वैल्यू माइनस फाइव होगी तब भी वाई स्क्वायर पच्चीस हो गया। तो x equal to zero y equal to five, एक ये हो गया, और x equal to zero y equal to minus five ये हो गया, यानी जीरो कामा फाइव और जीरो कामा माइनस फाइव। दो बिंदु ऐसे हमको मिले वक्र पे जहाँ पे स्पर्श रेखा x अक्ष के समांतर है, यानी हम लोग कहेंगे कि बिंदु जीरो कामा फाइव तथा जीरो कामा माइनस फाइव पर वक्र x square plus four upon y square upon पच्चीस इक्वल टू वन पर स्पर्श रेखा एक्स अक्ष के समांतर है। अब दूसरा पॉइंट हमारा है कि वो बिंदु चाहिए जहां y अक्ष के समांतर है। दूसरा पॉइंट, तो d y by d x हमारा आया है minus twenty five by four x upon y, तो प्रवणता y अक्ष के समांतर है, प्रवणता y अक्ष के समांतर है, वो बिंदु हमको निकालना है। तो y अक्ष के समांतर बिंदु की प्रवणता हम लोग जानते हैं इन्फाइनाइट होती है। y अक्ष के समांतर स्पर्श रेखा की प्रवणता होती है इन्फाइनाइट। तो ये minus twenty five by four into x by y equal to हो गया ये इन्फाइनाइट। तो minus twenty five by four x upon y, और इन्फाइनाइट को हम लोग एक बटा जीरो भी लिख सकते हैं। तो एक बटा जीरो लिख के जब तिरछा गुणा करेंगे तो minus twenty five x into zero equal to four y into one. तो यहाँ से four y equal to zero यानी वाई इक्वल टू जीरो आ गया। वाई इक्वल टू जीरो वक्र x square upon four plus y square upon पच्चीस इक्वल टू वन में y इक्वल टू जीरो रखने पर, तो इसमें y इक्वल टू जीरो रखेंगे तो x square upon four plus zero equal to one, x square equal to four, यहाँ से आ गया x की वैल्यू प्लस माइनस टू, यानी x की वैल्यू एक आ गई टू, y की वैल्यू जीरो और x की वैल्यू माइनस टू, y की वैल्यू माइनस y की वैल्यू जीरो। तो दो बिंदु आ गए, यानी बिंदु टू कामा जीरो तथा माइनस टू कामा जीरो पर वक्र x square upon four plus y square upon पच्चीस इक्वल टू वन पर स्पर्श रेखा की स्पर्श रेखा y अक्ष के समांतर होगी। तो ये हमारा एग्जाम्पल नंबर सिक्सटीन हो गया। कुछ एग्जाम्पल और हम लोग करेंगे, इसके बाद एक्सरसाइज करेंगे।